ये काफिले वालों तुम इतना भी नहीं समझे लूटा है तुमें रहजन ने रैबर के इसारे पर रैबर कौन मोधी जी उन्होंने लूटा उनको इसारा किया गरीबों को लूटो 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 फाइनाल डिपार्टमेंट टैक्स डालके लूटते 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 गई अब लोग इतने गरीब बने अब सिर्फ उनके शरीर से खून निकलना बाकी है तो इसलिए उन्होंने बहुत कुछ कहा लेकिन एक काम भी उन्होंने नहीं किया मैं थोड़े से किंता हूँ क्योंकि जहां भी अपने नड़ा साफ जाते हैं जहां भी बूदी साफ जाते हैं आजकल हमारे डिफेंस मिनिस्टर भी जरा बोलने लगे हैं पहले पिछे थे जरा आगे वह साथ साथ में जा रहे हैं तो उन्होंने ये कहा था हर साल दो करोड नूकरियां देंगे कहा था या नहीं आपको मिले हुएंगे दो करोड इसलिए कमजोर हो नहीं मिले हैं एक देश का प्राइम मिनिस्टर एक सो चालीस करोड का नेता वो कैसा जूट बोलता है आप लोग जूट बोल रहे हैं वो दो करोड नूकरियां लेके नहीं दिया बोलके बोल रहे हैं यह जूट है पापी जारा उन्हों दो मोदी जी है तो सबको नूकरियां देता हूं बोलके दो करोड बोला वो कैसा जूट बोलता है आप में कुछ गल्ती होंगे आप देखो कहीं कहीं अगर अपॉइंटमेंट ओर्डर गिरे हैं तो निकाल के देखो क्या अड्रेस गलत है क्या देखो और पंद्रा लाख रुपे हर एक के घर को देने का उन्होंने वाया किया या नहीं किया मिला फिर कौन जूटे क्या मोधी जूटे क्या आप जूटे क्योंकि ये तो उन्हों बोले सो है हम कोई नहीं बोले तो मैं पूछता हूँ पंद्रा लाख भी किदर गए फिर किसानों की आंदानी दोग ने वो तो गया ही चले गए नोट बंदी से मैं ब्रस्टाचार निकालता हूँ ठर्रीजम खतम करता हूँ और देश को खुशाली के तरफ लिजाता हूँ उन्होंने कहा अब नोट बंदी होने के बाद आप सच-सच बोलिए ब्रस्टाचार मिट गया और जो उन्होंने टर्रीजम की बात की थी क्या कश्मीर में टर्रीजम बंदुआ क्या बॉर्टर पे बंदुआ नहीं तो किस ने जूट बोला मोदी ने बोला और माताओं बैनों मंगाई से छुटका रहा तो हमको पाना है हम राज्य में जा जा है हमारे लोग कोशिश कर रहे हैं लेकिन इनों उसके बारे में कभी सोचते नहीं टोमाटो की किम्मत कितनी हो गई हो गई सोचते नहीं प्याज की किम्मत कितनी हो गई सोचते नहीं डाल की कीमत क्या हो गई सोचते नहीं थेल की कीमत क्या हो गई सोचते नहीं सिर्फ वो यही सोचते हैं आगे के चुनाओ कैसा लोग